हेलो दोस्तों आजम बात करने वाले हैं B6 का 6HP सबमर्सबल बोड़ेल सबमर्सबल पाम्प की वाइंडिंग की बाड़े में वीडियो में आपको पुरा वाइंडिंग कानेक्सेन सब कुछ देखने को मिलेगी वीडियो को सुरू सलिका लास तक जोरू देखते रहना तो आप पिछला वीडियो देखेंगे तो आपको सीख जाओ गया फरमा से कोईल बना लेते हैं is तरा से 336 कोईल बनाना है 4 के ही और प्रती कोईल में ट्रान दिया है 28 करके ट्रान लगाया है हमने 10.3 वएर से तो यह देखें इस तरह से आपको जो है चार कोईल के साथ यह कोईल बनाना है इससे जो चोटा कोईल होगी वो दो होगी और दो middle बहरा कोईल होगी की इसा से कोईल बना लेना है और इसे की मैंने आपको बताया कि इसका । दावीजिए रहेगी, 1.30, और हरक कॉईल में ट्रॉन देना है, 28 18-ाच ट्रॉन करके देना है, इस तरह से सभी कॉईल में इसी सेम ट्रॉन रहेगी, सभी में को बना लेना है, तो यहाँ पर देखिए मोटरो का इन फर्मेशन है, यहाँ पर दिखा गया है, आप देख सकते हो यह आप है इसका जो आपीम है वो 2830 है और इस टार कानेक्शन में है 4.5 किलोवाट का है और 6 HP का है यह जो मोटर दोस्तों वो किरलोस का कुमपानी का मोटर है जो कि आच्छा कुमपानी है बहुत अच्छी इसका मोटर चलती है और इसमें जो स्लोट आप देख रहे हो आप कर सकते हो और इसका कुमपानी की लेंथ है यह जो आप देख सकते हो 45 जो है और लंबाई जो इसका है पूरा बॉड़ी का वो आप देख सकते हो 29 सेंटेमेटर है अब सबसे पहले हम स्लोट के अंदर ये इंसुलेट पेपर डालेंगे फिलिम पेपर तक कोईल डालने के बाद कोई आच ना है तो यहाँ पर पूरे स्लोट में डाल दिया और कोईल डालने के लिए आपको दो सेपरेट फिलिम पेपाद चाहिए तो सात नामर का इस तरह से काट लेना है कोर की लंबाई से थोरा सा बरा और उसमें तो इसमें तो यहाँ से थे काउंट कीजिए एक दो तिन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस तो वाइंडिंग जो होगी दूस्तो हमारा सभी कोईल का फास्ट कोईल जाएगी 10-20 एक से 10 स्लॉट में और second कोयल आएगी वह से 12 स्लॉट में तो तीनो इसीप का वाइंडी के वोसेम रहेगी कोयल पिच रहेगी एक से 10 और एक से 12 तो यहाँ पर पहला सेत हम ने लिए लिया है इसमें से सबसे से चोटा को फोकि दो कोई लोगी कि इसमें से किसी ल düş रहे गए आट रॉकर ब्र ौइर दूसरी कोई अपति है आप देख सकते हो यह कोई हैं ओ olduğ जो left hand है उस side में रहेगी हमारा inner wear यह वाला lid तो इसको left hand side रख देते हैं आप coil को थोड़ा सा इस तरह से पतला बना लेना है ताकि श्लोट के अंदर यह आसानी से जा सके इस तरह से पतला बना देना है सामने की तरफ उंगली से पकरने के बाद फिलिम को इस तरह से गयाप करके इसके अंदर डाल देना है और दोनों side पेसर बना के इसको इस तरह से ठेल देना है अंदर की तरह तो आपकी जो वाल है वो श्लोट की अंदर चला जाएगी उसकी बाद आप चाहो तो जो लक्री का तुकरा है लेला स्टिक होती है उससे आप बैटा बिठा सकतो इस तरह से और बिठाने के बाद दोनों कोईल की स्लोट के उपर भी आपको स्टिक लगा देने के बाद इस तरह से कॉम्पिट करना है अब यहां हमें फिलिम पर लगाएंगे क्योंकि इसको जो कोईल है वो इसका जो देख्यें है एक इन इनैर वैरलीड का छोड़ दिया और इसका राइट हेंट साइड इसका उटर वैलिड चोड़ दिया अब हमें विश्का सेकेंड कोईल वैनिंग करें इसके लिए इससकी बजू में आएगी आपकी इसकी बाज़ी में जो शुल्ट खाले रहेगा यह बाला यह बमसे से 10 और 1-12 इसी तरह से वाइंडिंग चलता रहेगा वाइंडिंग में पैच पीछ फी रहेगी जो अब बंडोर इस तरह से डालेंगे सामने की और कोईल को थोड़ा सा पतला बनाएंगे और फिर इसको डालेंगे इस तरह से हमेशे की तरह और यह बला जो सीर्ज वारा देख रहे हैं आप यह राइट हैंड से होतो है लेफ्ट हैंड की तरह भूम के आएगा यह चीज गलती नहीं होना चाहिए और फिर इस तरह से हम कोईल को डाल देंगे स्लोट के अंदर बहुत यह आसन तरीका है दोस्तों पहले पहले आपको थोड़ा बहुत दिक्कत आ सकती है अगर प्रैक्टिस नहीं है तो तो आप दिरे-दिरे सीख जाओगे कोईल आप इस तरह से वैंडिंग कर सकते हो बहुत है अग्या यह तरह को इस तरह से säldig लेने के बाद कोईर की अंदर डाल देना है 隻 tactile को इस चारा से बनादेना है दूनों साइड इकए और वह भी इस क्यूब पर बैठ गुमाएंगे इस तरह से कि और घुमाने के अब आधा जो बाकी है उसको डालेंगे तो इसलिकर हम उपर के तरप एक स्लोट चोड़ देंगे इससे नीचे की स्लोट में वैंडिंग करेंगे तो एक से दासवत में आए गया अगर काउंट करेंगे तो और बिच में 8 खाली चो कोटा कोईल होगी एक बड़ा कोईल तो चोटा कोईल को सबसे पहले डालना है और इसके में भी राइट हंड के तरफ आउटर वैड छोड़ देना है यह वाला और लेफ्ट हंड के तरफ इनर वैड छोड़ देना है इस तरह से पहले जिस्टा से डालना देखा आप सेम उसी को फॉलो करके इसी को भी डालना है और को एड को पतला बना के श्लॉट के अंदर इस तक ढूना है को यह देर के लिए टॉट के चाहाएंधर कि अंदर चला जाएगा इस तरह से और फिर से फिलिमएवर को बाहर निका लेना है और एक शीज ध्यान रखना है कि where में किसी भी तरह से खर्च नहीं आना चाहिए यांनि लिक नहीं होना चाहिए है लेंगे तो माटर में लीक नहीं होना चाहिए ऐगर लीक हो जाएगे तब कि मोटर का बॉड़ि शौट सब्सक्राइगी तो मोटर मोटर में करने में लीक होना चाहिए इसकोमstarter नहीं ऊठना चाहिए बोध क्ला रखना होगा जंगि यह दुस्तों ज। कि अंदर रहती है तो सौ्ट हो जाती है अगर लीख हो जाएगी तो सौ्ट हो जाएगी तो उश धेया रखना है और को tav को इस तरह से से भंडा लेना है से भंड़ना बहुत जरूरी है तो देखिए यह भी कोईल भी डाल के गॉम्पेट हो चुकी है और इसमें भी हमने लेफ रंड के तरफ इनर वेयर छोड़ा है और राइट हने तरफ आउटर वेयर अब इसका सेकेंड कोईल डालेंगे जो की एक से बारा स्लोट में आएगी जो हमने उपर के तरफ एक खाली चुरा था उसमें यह कोईल आ जाएगा अब पहला से राच्छा से देख लिए बाकी सबी कोईल इस तरह से डाला जाएगी तो पहला से यहां पर ध्यान दीजिए कि यह जो दो वेयर है तो इसमें से यह वाला जो वेयर देख रहे है वह राइट हंड से घूमते हुए आप जलती कर देंगे तो पूरा मोटर वाइनिक बेकर हो जाएगी आपका है और इस तरह से इसको भी स्लोट के अंदर डाल देना है कि अब देखिए करके ज्यादा जल्द मजी नमात कीजिए जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप बहुत जल्द जल्दी वाइनिक कर सक प्रैक्टिस करेंगे तो आप पुराना वाइर लेजिए और पुराना वाइर से क्वाइल बनाके दोस्तों डालिए तो उसमें अगर लिख हो जाएगे तब भी कोई प्रॉब्लिम नहीं है अगर आपको लगते कि वाइनिक से आप कर पार रहे हो तब क्या है कि आप नया व हम इसको फिर से कुलाग बाइस घुमाएंगे आप सेकेंड सेट डालेंगे तो कहां से स्टट करेंगे देखिए यह जो कोईल आप देखेंगे बिल्कुर बाज में जो स्लॉट खाली है यहां पर यहां से स्टट करना है ठीक है तो इसमें हम फिल्म डाल देते हैं उसकी बाद यहां से आप रावट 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 की तरफ काउंट करेंगे एक से दस स्लोट में जाएंगे इस तरह से काउंट करके आपको दस नमबर स्लोट में आना है और यहां पर देखे हमने 10 नमबा स्लोट में आ गया बीच में आपका 8 स्लोट की ग्याप रहेगी और इस तरह से देखे आप जो है इन दुनों स्लोट में कोईल डाला जाएगी ठीक है तो जब भी कोईल के पुरा से ट्वाइनिंग हो जाएगी इसके तरह से कोईल डालना है तो देखे कोईल भी हमने डाल के गॉम्पिट किया इसका दो कोईल डाल चुकी है दीतीयो शेट का अधा कोईल हम डाल दिया है इसका भी लिफ्ट हंड की ताप इनर रवगा राट रवगा निकल गया है तो इसको थो तो हमने इस्किप कर दिया तकि टाइम थोड़ा से कम लगे कोईल डालने के process तो same है सिर्व आपको समझने की जुरूरत है अब इसका जो बाकी आधा कोईल बाकी है इसको भी हम एक से दस नमबर स्लोट में ही डालेंगे तो इस साइड आपका दो स्लोट खाली है इसमें से नीचे बाला जो स्लोट है बाजू में वहां से start करना है और दस नमबर स्लोट में आना है राइट हैं की तरह इस साइड यहां पर फिर यहां पर इस एक से दस में इंक्स को डाल देना है देखिए हमने और एक से बारा में डालके दीतियो सेट भी कॉम्पेट कर दिया वीडियो को थरह से स्क्रिप कर दिए दोस्तों कि टाइम प्रोसेस है जो दो कोईल आप देख रहे हैं इसकी बाजो में जो शॉर्ट खाली रही रहेगी यहां से स्टट करना है फिर राइट हैन की तरप आपको 10 नमबर स्लोट में आना है सेम प्रोसेस इसी को फॉल्व करना है देखिए यहां पर आ जाएंगे तो बीच में आपका फिर मोटर को हम इसका से क्लॉक बाइस गुमाएंगे इसका बाकी जो दो को इल बाकी उसको डाल देना है तब लास्ट में अगर देखेंगे तो आपको टूटल लेफ्ट हंड साइद दो सलोट और राइफ्ट हंड साइद दो सलोट खाली दिखाए देगी जो कि आपके इन दो सिलोट में वाकी जो दो कोईल ए उसको डाल देना है अब देख सकते हैं और वही प्रोसेस फोलो करके इसको डालना है और तो इनदेनों कॉल को भी डाल 오래क्त देते हैं और एवीडियो को थो से musky कर देते हैं देखिए पूरा सेफ हमाने डालके झो है कॉम्वेट हो चुकी है इन दिनों कोईल को भी डालके कॉम्वेट कर दिया है और इनका भी दो लीड निकल के आया है एस टाइ्स निन्र वॉयर लेड निकल के आया झाल झाल कोईल आप यहाँ पे जो है कानशन करने वाले हैं तो यहाँ आप देखिएंगी तो आपको तो आपकी एरिया के वोल्टेज के हिसाब से किया जाता है जैसे अगा डेल्टा करना चाहते हैं तो किसी भी बाजू बल्ला दो लीड को आपको लीजी और इस तरह से जोइन कर दीजिए तो आपको तुटाल यहां पर तीन लीड देखने को मिल जाएगी आगा दो दोकर कर द गुलो बुलू तो इस में केकनक्स की कोई भी महेत्व होता है है अब किसी भी लीड के साथ इसने सों कोई सुइन कर सकते ओक Christmas कर देते कंब नहीं हम से कर कि कि सीवेक छोड़े को शोड़े उसकी बाद फिर एक गयाप रहे तो यहाप रहेond2748 को यहाप छांड तो जो फिर लिया इसको बना सकते हो या पिर इसको जोई यह इस तरह से या फिर जो बाकी तीन है उसको जोइन कर सकते हो और इसको लिट गरोप निकल सकते हो तो देखिए हम ने इस तीनों के एक साथ जोइन कर दिया है अब इसको अच्छे से टेपिंग कर देना है तो पहले ब्लाक टेप दिचे उसके पाद उसकी उपार कांचारा चलाये फिर उसके उपार दोस्ता है मिंगा ना है तो रिट्ण अरा टेपिंग होगी तक वाथ पुप ऊर्पूप और अचे सवरे जहरे जो है तो कंचारा बरला बाने का पीर से आपको त्यक्रीपिंग करना परतेगा की उपर इसता से बिठा देना है अंदर में ही रहे जाएगी इसको बाहर निकालने के जोरुवत नहीं है अगर फ्यूचर में जोरुवत थे तो आप इसे डिल्टा करने समय वना सकते हो खोलके आप यह हमरा केबिल है केबिल का तीन वयर है रेडियो बुलू तो आप किसी भी कि और फिर अप्ला प्ले के मतश्यक्य को प्कारिए लीजिए और उलिकमासट। से भूआ यह जा दना है जारOOOO confused सब्सूरेबंद प्लेण कर देंना थे तो इस तरह से आच्छे से भूना भूना के बिल्कुल कर देना है अच्छे से बिठाómo बिठा है अगर सा करिना है इस तरह से बाकि दो लीट को भी जॉइन कर लिया है। तो इस Tale चलिए यहां पर उसके लाटाइzen करेंग कर दूसलियों करना है है यह तुडिए आपको एक दिखा देते हैं पहले इसके ऊपर टुपिम चबा है इस्तरा से उसकी बाद इसकी ऊपर आपको कांचना रबन लगाना है इस तरह से और फिर से दोस्ते इसकी ऊपर यह डाप को ब्लग टेप लगाना है नों सlais 13जा को बांकि जो भीपीन करके कंपिन कर दिना है कि इसा स्ब कुछ कॉंपै पहले मैं के बिढ़र से कॉइल की ऊपर से बिठा दाईएंगे कॉइल कोईल के उपर नहीं दोस्तों कोईल की सामने आपको इस तरह से बाद लेना है अब इसको से फाइट करेंगे जूरुआ थे एक साइट देखिए प्लास्टिक का पबर लागा हुआ दूसरा नहीं है वह डेमेज हो चुकी तो इसको हम ने फेक दिया अब इसके उपर इस तरह स अब इसके उपर स्टिक लागाने के बाद इसे जो है सेटिंग कर देना है तो चलिए हम इसे सेटिंग करके आपको दिखा देता है धरे-धरे पुछ आपको देना है तो चलिए अब इसे जो है से जो है जो है सेटिंग कर देना है तो चलिए हम इसे जो है और देखिए इसका करवन थास है तो थास लगाने का समय ध्यान रखिए इसका जो चाबी है इसको स्याप्ट में लगाना है और बिल्कुल इसकी चाबी का घाट है घाट के साथ मिलाना है और ध्यान रखिए कि यह जो करवन थास है इसके उपर ज्यादा पेसर मत दिजिया और किसी से ठोकाठा के मात कीजिए नहीं तो यह तूट जाती है और इस सरक्लिप भी लागाना जोरूरी है ताकि यह थास निकलना जाए इस तरह से इसको लगा देना है तो दोस्तों यहां पर मोटर फिटिंग जो है लगबग कॉम्प्रिट हो चुकी आप देख सकते हो और सभी पार्ट इसका हमने अच्छे से लगा दिया है पट्टू पट इसका स्याफ्ट भी फिरी होना चाहिए इस तरह से जैसे कि आप हाथ से घुमा सकते हो और बिल्कुल अच्छे से हमने इसको कॉम्प्रिट कर दिया है आप चाहो तो इसकी अंदर आप वाटर डालके इसा चेक कर सकते हो और नहीं तो मीरर से भी इसका उसमें चलेगा तो आपको वीडियो अच्छे लेगी है बीडियो को लाइक की जानल में हैं अच्छे लेगी तो सब्सक्राइब कर दो